Good morning. Start करते हैं नया चैप्टर आज, Determinants है। तो डिटर्मिनेंट जो बहुत ज़्यादा मैट्रिसेस से रिलेटेड है, ठीक है ना। जो नॉलेज अपन ने मैट्रिसेस में अक्वायर किया उसी को कैरी फॉरवर्ड करेंगे अपन इस चैप्टर में। तो इस चैप्टर के अंदर जो चीज़ें अपन पढ़ लेंगे वो ये है, एक तो डिटर्मिनेंट के बारे में बहुत बेसिक बातें कि डिटर्मिनेंट क्या होता है, कैसे ओपन करते हैं, उसका वैल्यू क्या होता है, मैट्रिक्स से कैसे डिफरेंट है। जैसे मैट्रिक्स का कोई वैल्यू नहीं होता, पर हाँ डिटर्मिनेंट का एक वैल्यू होता है, ठीक है, वो जानेंगे अपन इसमें। फिर प्रॉपर्टीज जानेंगे, पांच छह प्रॉपर्टीज हैं, कोफैक्टर्स और माइनस भी जानेंगे। एरिया ऑफ ट्रायंगल, ट्रायंगल का एरिया अपन एक डिटर्मिनेंट की फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकते हैं, ये जानेंगे। माइनस एंड कोफैक्टर जैसा कि मैं बता ही रहा था। Adjoint and inverse of matrix, जैसे अपन ने अपन ने नहीं पढ़ा इनवर्स निकालने का तरीका, आ, एक इनवर्स निकालने का तरीका जो अपन ने पिछले चैप्टर में पढ़ा था, अपन ने इनवर्स निकाला था बाय ट्रांसफॉर्मेशन से ना, तो इस बार अपन कुछ और तरीका देखेंगे और बेसिकली इनवर्स निकालना जो एडजॉइंट ऑफ मैट्रिक्स से रिलेटेड होता है वो देखेंगे अपन। और applications of determinant and matrices, ठीक है, इसके एप्लीकेशंस क्या क्या हैं और फर्दर एप्लीकेशंस देखेंगे। जैसे अपन ने वो कुछ प्रैक्टिकल एग्जांपल्स देखे थे, जैसे एक फैक्ट्री है उसमें जूते जूते प्रोड्यूस हो रहे हैं, ठीक है, और और भी बहुत सारी चीज़ें जो है फैक्ट्री में बनती हैं, तो उनका आउटपुट, प्रॉफिट, लॉस, वो सब वो सब, ठीक है, तो वो सब जानेंगे, वो सब एप्लीकेशंस हैं। तो आगे बढ़ते हैं। We shall study determinant up to order three only, है ना भाई, ये थर्ड ऑर्डर तक ही जो है पढ़ेंगे। <clears throat> जैसे मैट्रिक्स जो है अपन ने फोर क्रॉस फोर मैट्रिक्स भी बनाया जा सकता है, five cross five, five cross six and so on, पर जो डिटर्मिनेंट है वो एक स्क्वायर मैट्रिक्स होता है और वो थ्री क्रॉस थ्री से ऊपर नहीं पढ़ेंगे अपन। Also we study various properties of determinant minus, ठीक है, सब पढ़ लिया। Linear equation, solution of linear equation in two और three variables using inverse of matrix. तो ये वाली चीज है ना, सॉल्यूशन ऑफ लीनियर इक्वेशन, ये मैंने तुम्हें बताया था कि भी कैसे जो है ये मैट्रिक्स और डिटर्मिनेंट ये कैसे अपने अस्तित्व में आए, ठीक है। तो लीनियर इक्वेशन को सॉल्व करने का तरीका जो है वो डिटर्मिनेंट के थ्रू जो है पेश किया गया और वहां से ये पूरा जो हिस्ट्री है मैट्रिक्स और डिटर्मिनेंट की वो स्टार्ट हुई। To every square matrix A I J of order n we can associate a number, real number और complex called determinant of square matrix.
जरूरत नहीं है।
जो पहले मैं इक्वेशन बताता हूँ एक बार, इक्वेशन से कैसे आएगा। तो मान लो इक्वेशन लिखा हुआ है A one x plus B one y is equal to C one, equation ये प्लस सी वन है, और दूसरा इक्वेशन है A two x plus B two y is equal to C two. फिर अपन ने एक्स के नीचे रखा, क्या रखा, एक डिटर्मिनेंट है ना, एक्स वाले पार्ट को छुपा लिया, कितना आएगा B one C two minus B two C one, उसको ऐसे लिख लिया B one B two C one C two is equal to y के नीचे, हाँ वाई के नीचे क्या आएगा, बस Y वाले पार्ट को छुपा लो, है ना, कितना C one C to, आगे की तरफ बढ़ते हुए ना C one C two A one A two is equal to one upon
C Y C one C two A one A A one A two B one B
हाँ determinant A one A two B one B two, यही है, यही होता है,
यही है। और दूसरे तरीके से भी रिप्रेजेंट कर देना, A one A two B one B two फिर एक्स वाई और सी वन सी टू बराबर से
ठीक है। तो एक्स वाई का वैल्यू यहां से निकाल लेंगे, कितना आएगा बी वन सी टू है ना, ये वाला जो डिटर्मिनेंट है एक्चुअली कैसे ओपन किया जाता है, प्लस माइनस, ठीक है। और ये प्लस माइनस का मतलब क्या है, अपन यहां से इसको इससे मल्टीप्लाई कर देंगे और वो प्लस के साथ होगा, इसको इससे मल्टीप्लाई कर देंगे माइनस साइन के साथ होगा। तो यहाँ पर जो वैल्यू लिखा है ना वो है B one C two minus B two C one, ठीक है। और ये जो डिटर्मिनेंट है ना इसका वैल्यू क्या है, इसका वैल्यू है C one A two minus C two A one, और इसका वैल्यू क्या है A one B two minus A two B one, ठीक है। तो इस तरह से एक्स का वैल्यू कितना आ गया B one C two minus B two C one upon A one B two minus A two B one. यार यहाँ पर है ना एक गड़बड़ कर दी अपन ने ना, जो अपन ने इक्वेशन पढ़ी थी ना उसमें यहाँ पर था वो, यहाँ पर ये था एक्चुअली जो इक्वेशन अपन ने बचपन में पढ़ी थी वो ये थी plus C one is equal to zero, ठीक है ना, ये थी एक्चुअली, ये नहीं थी। तो यहाँ पर ये लगा दो सब ठीक हो जाएगा, है ना, माइनस लगा दो सब सही आ जाएगा, आंसर आंसर सब सही आ जाएंगे, क्योंकि भाई अपन ने ये पढ़ा था, इसको उधर ले गए तो क्या हो गया माइनस सी वन, तो माइनस लगा दो बेसिकली। अब आंसर जो है सही आने लगेंगे एक्स और वाई। अब दूसरा एप्लीकेशन जो है वो अपन देखने जा रहे हैं कि इसी इक्वेशन की जो आ, इसी इक्वेशन को अपन मैट्रिक्स फॉर्म में ऐसे लिख सकते हैं। इस वाली इक्वेशन की बात कर रहे हैं, ठीक है, इस इक्वेशन के सॉल्यूशन की। तो इस इक्वेशन को ऐसे लिख सकते हैं भाई, इस साइड एक मैट्रिक्स मल्टीप्लाइड बाय एक्स और वाई और राइट साइड एक matrix C one C two C one C two.
C one
This into this क्या आएगा A one x A one B one, A one B one और A to be to.
A two A two
ठीक है, इस इस इक्वेशन को, इन दोनों इक्वेशंस को अपन इस तरह से भी लिख सकते हैं, एक ही बात है, क्योंकि इधर कितना आ जाएगा left side, A one X B one Y
is equal to C.
is equal to, मतलब एक मैट्रिक्स आ जाएगा left side. Left side matrix का नाम क्या है, A one X plus B one Y और
Eight
A two X plus B two Y is equal to C one C two. ठीक है, और इन दोनों मैट्रिक्स के बराबर होने का मतलब क्या हुआ कि corresponding element बराबर, यानी कि ये सिस्टम और वो सिस्टम जो है सेम है।
corresponding element same.
ठीक है, तो और इसको इसको सॉल्व करेंगे अपन बेसिकली, इस वाली इक्वेशन को अपन आगे चल के सॉल्व करेंगे। ठीक है, कैसे सॉल्व कर सकते हो इसको, भाई इसके इनवर्स से मल्टीप्लाई कर दो आप, ताकि यहां पर क्या आ जाए I inverse into this क्या हो जाएगा आई, I into anything कितना हो जाएगा, वही एनीथिंग आ जाएगा, और राइट साइड अपना आंसर प्रकट हो जाएगा।
I I
ठीक है, इस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। तो सब अपन देखेंगे आगे। ठीक है, to every inverse of matrix using inverse of matrix. ठीक है, determinant to every square matrix A of order n we can associate a number called determinant. तो हर एक मैट्रिक्स, जैसे मान लो एक मैट्रिक्स लिखा हुआ है, मैट्रिक्स को स्क्वायर ब्रैकेट से भी लिख सकते हैं। मान लो मैट्रिक्स लिखा है थ्री, तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग जो डिटर्मिनेंट है ना उसको ऐसे लिखा जाता है, मॉड नहीं है, ठीक है, इसका मतलब क्या है डिटर्मिनेंट, और डिटर्मिनेंट का वैल्यू कितना हो जाएगा थ्री। ठीक है, मैट्रिक्स का कोई वैल्यू नहीं होता है, मैट्रिक्स में तो डेटा होता है, पर हाँ मैट्रिक्स के कॉरस्पॉन्डिंग जो डिटर्मिनेंट है उसका वैल्यू होता है। Associate a number of compound or determinant. This may be thought of as a function which associates each square matrix with a unique number, real or complex. If M is set of square matrix, K is the set of numbers and F M to K is defined by F is equal to K. ठीक है भाई, आपने कोई डिटर्मिनेंट जो है उसका कुछ वैल्यू होता है, ये अपन बाद में पढ़ेंगे, डिटर्मिनेंट का कुछ वैल्यू होता है और हर मैट्रिक्स के साथ आप उसका जो वैल्यू है वो एसोसिएट कर सकते हो, और इसी रिलेशन को इसने फंक्शन बोल दिया है। जैसे मान लो कोई भी मैट्रिक्स है दुनिया में, ठीक है, तो मैट्रिक्स की जगह अपन ने क्या कर दिया, डिटर्मिनेंट लिख दिया। डिटर्मिनेंट का वैल्यू निकालना बता ही दिया मैंने, इस तरह से वैल्यू निकालते हैं। एक दो नंबर निकाल दो, two three minus one two, क्या आएगा इस डिटर्मिनेंट का वैल्यू, seven आ जाएगा।
seven
This into this है ना, प्लस के साथ माइनस के साथ कितना आ गया सेवन। तो ऐसा ही है, मैट्रिक्स ओरिजिनली क्या था, ये था matrix two three minus one two, ये मैट्रिक्स है, और इसके साथ अपन एसोसिएट कर सकते हैं एक डिटर्मिनेंट ये वाला, और उस डिटर्मिनेंट का क्या होगा, कुछ वैल्यू होगा। तो मैट्रिक्स जो है वो तो इनपुट है, और ये जो डिटर्मिनेंट का वैल्यू है वो क्या आउटपुट है। फंक्शन का इनपुट, फंक्शन का इनपुट क्या है, ये मैट्रिक्स, और उसका आउटपुट क्या है, डिटर्मिनेंट का वैल्यू। तो वही यहाँ पर बोला है, फंक्शन में इनपुट जो है वो मैट्रिक्स है और आउटपुट उस डिटर्मिनेंट का वैल्यू है। और इस तरह से अपन डिफाइन कर सकते हैं कि फंक्शन में अपन ने कोई मैट्रिक्स डाला और आउटपुट क्या आ गया, उसका डिटर्मिनेंट का वैल्यू।
ठीक है, यही सब उसने बोला है। Is also denoted by, बस डिटर्मिनेंट ऑफ ए को ध्यान रखना कैसे डिनोट करते हैं। मैट्रिक्स को तो स्क्वायर ब्रैकेट से, ठीक है, या करली स्मॉल ब्रैकेट से, डिटर्मिनेंट ऑफ ए को मॉड वाले साइन से, या डिटर्मिनेंट ए ऐसे लिखते हैं या डेल्टा करके भी लिखते हैं, ठीक है।
या डिटर्मिनेंट
Then determinant of A is written as, तो मैट्रिक्स अगर ऐसे लिखा जाता है तो उसी का बिल्कुल एज it is आप क्या करो, डिटर्मिनेंट का मतलब क्या है, बस मॉड लगाते हुए उन्हीं एंट्रीज को एज it is उन्हीं पोजीशंस पर रख दो, तो वो आ जाएगा डिटर्मिनेंट ए। और वैल्यू निकालना आती है अपने को, कितना आएगा, A D minus B C, ये होता है इसका वैल्यू।
A D minus B C
रिमार्क्स है ना, रिमार्क्स रखे हैं, for matrix A determinant A read as determinant of A and not modulus of A. जैसे कि मैंने बताया मॉडुलस तो बस वो साइन ऐसा है कि साइन स्कीम सेम है। Only square matrices of determinant, ये भी ध्यान रखना। जो रेक्टेंगुलर होते हैं, ठीक है ना, उनका कोई वैल्यू नहीं होता, उनका डिटर्मिनेंट नहीं निकाल सकते, ठीक है। Determinant of matrix of order one, order one का मतलब क्या है, वही का वही आ जाएगा, वही नंबर हो जाएगा, ठीक है। Determinant of matrix of order two बता दिया, बहुत पहले ही बता रखा हो तो इलेवेंथ क्लास में बताया था। This into this minus this into this आता है, ठीक है। A one one A two two minus इस तरह से लिखा जाता है, ठीक है। इवेल्युएट कितना आएगा,
eight
eight आ जाएगा, two into two four, four plus four eight, कितना आएगा,
one
one आ जाएगा। X square minus x square minus one. Determinant of matrix three cross three, three can be determined by express second order determinant, this known as expansion of. Upon determinant का एक्सपेंशन देख रहे हैं in terms of second order determinant. एक डिटर्मिनेंट जो थ्री क्रॉस थ्री ऑर्डर का होता है ना, उसको अपन उसके अंदर ही पाए जाने वाले कुछ छोटे छोटे डिटर्मिनेंट होते हैं, उनकी टर्म्स में अपन एक्सप्रेस कर सकते हैं। वो देखते हैं अपन कैसे एक्सप्रेस कर सकते हैं। जैसे मान लो ये लिखा हुआ है, ये डिटर्मिनेंट लिखा है, ठीक है, इसका ऑर्डर कितना है, थ्री क्रॉस थ्री। इसको छह तरीकों से ओपन कर सकते हैं, ठीक है, छह तरीकों से, और वो छह तरीके बाय रो वन और row two, row three, R one, R two, R three या C one, C two, C three. ऐसा नहीं डायगोनल के थ्रू ओपन नहीं कर सकते, ठीक है ना, डायगोनल के थ्रू ओपन नहीं करते। गिविंग the same value, अच्छा वैल्यू सेम आएगा है ना, क्योंकि वो डिटर्मिनेंट है, एक ही डिटर्मिनेंट है, इसी को ओपन करने के अलग अलग तरीके हैं, तो वैल्यू फिर भी सेम रहेगा। मान लो ये है, है ना, इसका वैल्यू निकालना है, तो फिलहाल अपन क्या कर रहे हैं, एक्सपेंशन अलोंग फर्स्ट रो, पहली रो के थ्रू अपन डिटर्मिनेंट का वैल्यू निकाल रहे हैं। तो क्या करो, multiply first elements by minus one की पावर, ये है ना, इसका जो आसान तरीका है ना बोलने का, तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड तरीके से बोल रहा है, सिंपल तरीका है, स्टार्टिंग विद पहला नंबर प्लस और उसके बाद ऑल्टरनेट पॉजिटिव नेगेटिव करते जाओ, वैसे तो जरूरत नहीं है यहाँ पर, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पर मैट्रिक्स का ऑर्डर जो चार या पांच नहीं है, पर पहले वाले से प्लस स्टार्ट करते हुए बाकी जगह ऑल्टरनेट पॉजिटिव नेगेटिव कर दो। ये पहला स्टेप, ठीक है। अब डिटर्मिनेंट को खोलने का तरीका ये कि लिखो प्लस साइन के साथ ए वन वन आएगा, ठीक है, प्लस साइन के साथ ए वन वन आएगा। फिर उसके बाद ए वन वन जो है, ए वन वन जिस रो में, जैसे इस रो में लाई कर रहा है, पहली रो में है और पहले कॉलम में है, तो आप क्या करो, पहली रो जिस रो और कॉलम में वो लाई कर रहा है उसे छुपा लो। तो इसको अपन ने छुपा लिया, इसको अपन ने छुपा लिया, तो इसको छुपा लिया तो क्या बना, एक छोटू डिटर्मिनेंट प्रकट हुआ, ठीक है। उसका नाम क्या है, ये ये है वो छोटू डिटर्मिनेंट। तो क्या करो, ए वन वन को छोटू डिटर्मिनेंट से मल्टीप्लाई कर दो। बस ये प्लस साइन ये बता रहा है कि ए वन वन के पीछे प्लस साइन है, और वो छोटू डिटर्मिनेंट का नाम है A two two, A two three,
A three two
A three two, A three three, ठीक है, ये छोटू डिटर्मिनेंट। फिर उसके बाद आगे बढ़ते हो, रो वन के ही एलिमेंट लिखने, ठीक है, कितना आ जाएगा, माइनस ए वन टू, जैसे यहां पर प्लस आया, यहां पर आएगा minus A one two multiplied by, अब क्या करो भाई, ए वन टू जिस रो और कॉलम में लाई कर रहा है, जैसे ये फर्स्ट रो में लाई कर रहा है उसको छुपा लो और इसको छुपा लो। तो एलिमेंट कौन से दिखाई दिए इन दोनों को छुपाने के बाद, ये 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 ये, तो अपने आप में एक तस्वीर बन रही है ना, वो डिटर्मिनेंट है, चार एलिमेंट है, वो आ जाएगा A two one, A two three, A three one,
A three three
A three three, ठीक है ना। ये प्लस, मैं इधर लिख देता हूं, इधर जगह की कमी पड़ गई है, हम्म प्लस ए वन थ्री, फिर ए वन थ्री जिस रो और कॉलम में लाई कर रहा है, इस रो में लाई कर रहा है, इस कॉलम में लाई कर रहा है, उन दोनों को छुपा लो। कितना आ जाएगा छोटू डिटर्मिनेंट, ये छोटू डिटर्मिनेंट आएगा A two one, A two two, A three one, A three two, ठीक है। ये अपना वैल्यू ऑफ डिटर्मिनेंट है ना। अब इसको ये छोटू डिटर्मिनेंट तो सॉल्व करना आता है कैसे, अगेन फंडा यही है कि प्लस माइनस से स्टार्ट होते हुए और फिर this into this minus this into this, तो ओवरऑल वैल्यू कितना आ गया इसका वो लिख लेते हैं अपन, A one one multiplied
A two two
A two two into A three three minus A two three into A three two minus A one two अगेन यहां पर भी प्लस माइनस करते हुए A two one into A three three, A two one into A three three minus A two three into A three one और plus A one three multiplied by, यहां पर प्लस तो आ जाएगा A two one A three two minus A two two A three one. ठीक है, ये ये अपना वैल्यू ऑफ डिटर्मिनेंट। ठीक है, तो बस इतना, ऐसा नहीं है कि ये क्वांटिटीज याद करनी कि A one one into A three two, बस कुछ याद नहीं करना, बस ये याद रखना प्लस माइनस प्लस। और most of the time upon determinant को फर्स्ट रो के थ्रू ही ओपन करेंगे, मोस्ट ऑफ the time ऐसा होगा। ठीक है, तो जनरली बस ये याद रखना। वैसे तो अपन ये प्रेफर करते हैं कि जिस रो में या कॉलम में ज्यादा से ज्यादा जीरोस हो, है ना, उसके थ्रू अपन डिटर्मिनेंट को ओपन करें, पर फिर भी उसके बावजूद भी मैं तो जनरली आदत पड़ी हुई है कि फर्स्ट रो या फर्स्ट कॉलम के थ्रू ही डिटर्मिनेंट को ओपन करूंगा। ठीक है, तो इस तरह से डिटर्मिनेंट का वैल्यू निकालते हैं by row one, by expanding through row one. Expansion along first row बता दिया अभी, ये सब ये सब चल रहा था,
Second step, fourth step,
हो गया थर्ड स्टेप है ना। Now the expansion of determinant is written as, ये सब बता दिया इसने, है ना। ठीक है, ये सब आ गया है ना। Now we shall apply all four steps together. पता नहीं इतना धीरे धीरे क्यों कर रहा है, है ना। Expanding through R two, expanding through R two बता देता हूँ। हाँ भाई are to, चलो तुम ट्राई करो।
A two one
हम्म नहीं प्लस के साथ आएगा माइनस के साथ आएगा?
के साथ माइनस के साथ माइनस के साथ
माइनस के साथ आएगा ना। हाँ फिर
ए टू वन, फिर छोटू डिटर्मिनेंट आएगा A one two A one three A three two A three three
भाई सेकेंड रो का मतलब ये है, ठीक है ना, ए टू टू, तो लिख लो A two one multiplied by, हाँ माइनस मतलब,
minus minus A one two
हाँ इसको छुपा लो और इसको छुपा लो, तो कौन से एलिमेंट बचे, ये ये और ये ये, तो A one two,
A one A one
A one three, A three two,
A three
A three three
plus A two two A two
plus A two two, hmm A one one, A one three,
A one one A three one
A three one, A three three, hmm plus A two three
minus Minus A two three,
हाँ माइनस, हाँ ए टू थ्री और
A one one, A one two,
A to three में ये और ये छुप जाएगा तो A one one, A one two, A three one, A three two, A one one, A one two, A three one, A three two, ठीक है, ये अपना आंसर। अच्छा सी टू के थ्रू और बता दो, सी थ्री के थ्रू बता दो, चलो three, column three के through।
C A one three plus के साथ
हम्म
उसका determinant A two one, A two two, A three one, A three two.
सही है,
नेगेटिव के साथ ए टू थ्री, उसका A one one, A one two, A three one, A three two.
हम्म सही है,
पॉजिटिव के साथ ए थ्री थ्री का A one one, A one two, A two three, A two one, A two two.
hmm सही है, ठीक है। बस प्लस माइनस प्लस का ध्यान रखना है ना, plus minus plus.
Plus
R two, तो देख रहे हो पहला वाला माइनस के साथ है, एक्चुअली माइनस के साथ आने का रीजन क्या है, two plus one क्या है, थ्री है, तो जहां पर भी ऑड आए ना इनका सम, इनका सम जहां ऑड आए वहां पर पीछे माइनस आ जाता है, और जहां पर सम जो है इवन आए,
two plus one positive
सम जो है टू प्लस टू इवन आए, वहां पर क्या आ जाएगा, प्लस आ जाएगा।
positive
बस इतना ध्यान रखना, ये सब माइनस वन की पावर आई प्लस जे, ये सब याद करने की जरूरत नहीं है, ठीक है भाई, है ना। फर्स्ट कॉलम ये सब करने की जरूरत नहीं है, इतना दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। For easier calculation we shall expand the determinant along that row or column which has, मैंने जैसे कि बताया, पर इतना भी मैं नहीं करता, मैं तो डायरेक्टली ओपन करता हूँ रो वन के through. While expanding instead of multiplying by this we can multiply by one or minus one according as this is even or odd। जैसा कि मैं बता रहा था कि इतना सब दिमाग लगाने की जरूरत नहीं, ऑड इवन क्या देख लेना। हाँ, let A B, it is easy to verify that A is equal to two B. हाँ भाई हो रहा है वेरीफाई ए, ए और टू बी हो गया वेरीफाई, हाँ हो गया ना, सारे एलिमेंट को दो से मल्टीप्लाई कर दो, ये आ गया ना, ठीक है सही है। अच्छा डिटर्मिनेंट में क्या फर्क पड़ा, इसका डिटर्मिनेंट का वैल्यू कितना है, माइनस आठ, इसका डिटर्मिनेंट का वैल्यू क्या है, माइनस टू।
आठ
मैट्रिक्स में तो केवल दो का फर्क पड़ा और डिटर्मिनेंट में कितने का फर्क पड़ गया, चार गुना का।
चार का
ऐसा क्यों,
ऑर्डर
थोड़ा सोचो ना, मैट्रिक्स में तो दुगने का फर्क पड़ा और डिटर्मिनेंट में चार गुने का फर्क पड़ा, ऐसा क्यों हुआ?
हम्म उसमें डबल हुआ।
भाई हर जगह से दो कॉमन आ रहा है ना, दो रो है ना, तो इधर से दो कॉमन आ रहा है, इधर से दो कॉमन आ रहा है। जब तुमने यहां पर प्लस माइनस लिखा, यहां पर प्लस माइनस लिखा, तो दो दो के फैक्टर जो यहां पर थे, है ना, वो उस वजह से क्या हो गया, चार गुना।
चार गुना हो।
भाई आपने यहां पर भी दो से मल्टीप्लाई करा, यहां पर भी दो से मल्टीप्लाई करा, वो दो इंटू दो भी तो असर दिखाएगा ना, तो दो इंटू दो का असर है चार गुना होना, ठीक है। तो n is equal to two is order. तो यहां से अपन ये कमेंट कर सकते हैं, डिटर्मिनेंट ए जो है, ए अगर टू टाइम्स बी है, ठीक है, तो फिर डिटर्मिनेंट पर क्या क्या असर पड़ेगा। डिटर्मिनेंट जो है भाई, डिटर्मिनेंट में चलो ऐसे जनरल लिखते हैं, उससे थोड़ा जल्दी फील आएगा। जैसे मान लो ए वन वन है, ए वन टू है, ए टू वन है, ए टू टू है, है ना। मान लो ये कोई मैट्रिक्स है ए, हाँ, के ए क्या होगा,
K A one A one one K A two
hmm K A one two,
A two one.
K A two one, K A two two, ठीक है। हम्म
Determinant निकाल लो।
हाँ, डिटर्मिनेंट निकालेंगे तो डिटर्मिनेंट तो देखो ना, डिटर्मिनेंट कितना आया, के इंटू के आया ना, ठीक है, के इंटू के आया, के इंटू के आया, कितना आ गया, दो के आ गए।
हम्म
अब ये चीज अगर अपन तीन में देखें, थ्री क्रॉस थ्री में, तो थ्री क्रॉस थ्री में क्या होगा,
three K
A one one, A one two, A one three, A two one, two two, two three, three one, three two, three three, ठीक है। ये अपन इसको कैसे मल्टीप्लाई कर दिया, अगर ये मैट्रिक्स ए है तो के ए हो जाएगा K A one one, K A one two, K A one three, K A two one, A two two, K A two three, K A three one, K A three two, K A three three, ठीक है। हम्म तो देखो ना, अब अब ओपन करोगे तुम इसे, है ना, plus minus plus के साथ, तो फील आ गई कि के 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 है ना, क्योंकि this into this into this आता है, है ना, तो वो दिख गया अपने को कि हाँ के क्यूब का फैक्टर आ रहा है।
three times three times
एक्चुअली ऐसा इसलिए क्योंकि जो एक एक फैक्टर अगर के रो में हो, अगर सभी में है तो फिर के क्यूब का फैक्टर आएगा, क्योंकि तीन मल्टीप्लीकेशन हो रहे हैं ना इस वजह से। तो इसी वजह से अगर ऑर्डर एन है, है ना, ऑर्डर एन है तो के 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 एन जगह पर दिखाई देगा, तो एन जगह पर दिखाई देगा तो टू की पावर के फैक्टर आएगा। एक्चुअली बहुत अच्छे से क्लियर है ना, प्रॉपर्टी में होगा, प्रॉपर्टीज ऑफ डिटर्मिनेंट में बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा, पर अभी फिलहाल याद कर लो टू की पावर एन इंटू बी होता है।
In general A is equal to K B, तो डिटर्मिनेंट ए कितना हो जाएगा, के की power n into determinant of B होता है। इवेल्युएट the determinant, निकालो भी डिटर्मिनेंट का वैल्यू। कहां से ओपन करोगे?
रो से कर लो, सी सी थ्री से कर लो, सिंपल
सी थ्री से करना चाहिए, करो सी थ्री से। क्या कर देंगे यहां पर, plus minus plus बोलो ना, हाँ
four plus minus plus four
हम्म अब फोर मल्टीप्लाइड बाई कितना हो जाएगा,
minus one और minus twelve
फिर डिटर्मिनेंट ही लिख दिया करो, है ना, determinant minus one four three one minus zero और प्लस जीरो, है ना, तो कितना हो गया four into
minus twelve minus minus thirteen
minus thirteen है, thirteen twenty six fifty two, minus fifty two आ रहा है, ठीक है, ये अपना आंसर।
fifty two.
डिटर्मिनेंट, हाँ इसको वैल्यूएट करो।
Row one से प्रूव कर लेंगे, ये लिखा zero minus sine alpha
हम्म एक मिनट ना, सबसे पहले प्लस माइनस प्लस, हम्म
zero पहले
हाँ तो जीरो, उसको तो क्या लिखे, फिर माइनस साइन के साथ sine alpha, फिर डिटर्मिनेंट लिख देते हैं this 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 this, minus sine alpha cos alpha sine beta zero और minus cos alpha minus sine alpha cos alpha हम्म और zero
sine alpha zero minus minus cos alpha minus sine beta
minus sine beta, ठीक है। हाँ अब ये तो जीरो आ गया, minus sine alpha zero minus
zero minus cos alpha sine beta cos alpha minus sine
cos alpha sine beta, cos alpha into यहां पर आ जाएगा sine alpha sine beta,
minus zero
ठीक है ना, माइनस जीरो तो क्या लिखे, तो ये कितना आ जाएगा plus cos alpha into sine alpha sine beta और minus cos alpha sine alpha sine beta, zero answer आ रहा है।
zero आ जाएगा minus cos alpha zero
Find the value of x for which this determinant is this determinant. Hmm
three minus x square
ये तो सिंपल है ना, two cross two three minus x square is equal to three minus eight है ना, तो x कितना होगा two root two plus minus two root two, दो आंसर आ रहे हैं, ठीक है।
three minus eight two root two plus
डिटर्मिनेंट के एक्सरसाइज फोर पॉइंट वन पर आ गए अपन, तो तुम ऐसा करो उसके क्वेश्चन स्टार्ट करो, कितने क्वेश्चन हैं इसमें, ज्यादा नहीं है, आठ क्वेश्चन है, अभी हाथों हाथ ही क्लास में कर लोगे, ठीक है। अपन बस पाँच दस मिनट में, चलो बीस मिनट ले लो, है बीस मिनट में अपन डिस्कशन स्टार्ट करते हैं इसका।
हम्म बताओ भाई, वैल्यू डिटर्मिनेंट
Eighteen
कितना आ रहा है? माइनस टू और प्लस ट्वेंटी है ना, एटीन आ जाएगा।
eight
अगला
one
sine square plus cos square one आ जाएगा और इसका
इसको मल्टीप्लाई करना है,
हम्म
x cube minus x square
भाई ये लिखा है a plus b into a square minus a b plus b square, तो a cube plus b cube का फॉर्मूला लिखा हुआ है और minus x square minus one, ठीक है, ये लिखा है। तो आ जाएगा x cube minus x square plus two, ठीक है।
plus
Twice determinant A is equal to four times है ना, तो ट्वाइस मैट्रिक्स ए निकाल लेते हैं, तो twice matrix ए जो है वो बराबर होगा two four eight four है ना, और डिटर्मिनेंट ऑफ टू ए ये हो जाएगा two four the eight, eight four the thirty two, ठीक है।
सही है, two four two four eight
तो ये कितना आ रहा है?
twenty four minus
minus twenty four है ना, और डिटर्मिनेंट ए का वैल्यू आ रहा है to minus eight है ना, माइनस सिक्स, इसका फोर टाइम्स हो जाएगा, है ना, ठीक है।
two minus minus six minus twenty four.
Matrix ए रखा है this, show that three times matrix A is twenty seven determinant है, तो थ्री टाइम्स ए लिखा, ये हो जाएगा three zero three zero three six zero zero twelve. किसके थ्रू ओपन कर लें?
Column one
column one है ना, plus minus plus, हम्म तो ये कितना आ जाएगा?
minus plus
Three multiplied by three into twelve minus zero, three ज़ा नाइन, ट्वेल्व नाइन ज़ा हंड्रेड एंड एट, ठीक है, ट्वेल्व नाइन हंड्रेड एंड एट। और ओपन डिटर्मिनेंट ए निकाल लेते हैं। डिटर्मिनेंट ए भी कैसे ओपन करें अपन? तो यहीं से ओपन कर लेते हैं, है ना, प्लस माइनस प्लस,
four
तो कितना हो जाएगा one into four minus zero और माइनस जीरो प्लस जीरो है ना, तो वैल्यू आ रहा है फोर, तो फोर इंटू ट्वेंटी सेवन कितना आ गया? हंड्रेड एंड एट, सही है। इवेल्युएट the determinant, हाँ भी इसको कैसे ओपन करें?
row two के
हम्म रो टू के थ्रू ओपन कर लेते हैं, तो क्या लिखोगे?
zero
zero into छोटू डिटर्मिनेंट लिखवा दो, minus one minus two minus five zero, ये माइनस के साथ, ठीक है, plus zero determinant three minus two three zero, और फिर
zero three zero minus one
Minus plus minus plus one हो जाएगा ना, हाँ फिर
plus one three minus one three minus five
three minus one three minus five है, तो वो सब तो जीरो हो गए। ये कितना रहा, minus fifteen plus three minus twelve है ना,
twelve minus two
minus twelve है ना इसका आंसर। हाँ इस वाले को आर वन के थ्रू ओपन कर दो, है ना,
one six seven
hmm plus minus plus, ठीक है, हम्म three into
twenty one first का twenty three into seven
three into by one plus six seven हो जाएगा और प्लस फोर हो जाएगा और वन प्लस फोर और plus five multiplied by
minus four into five one
three minus two, ठीक है, ये आ जाएगा। तो कितना हो गया, सेवन थ्री ज़ा twenty one, five four ज़ा ट्वेंटी plus five है ना, ट्वेंटी सिक्स, फोर्टी सिक्स आ जाएगा।
five
ओहो ये भी है, लो प्लस माइनस प्लस, हम्म तो जीरो तो हटा ही दो, माइनस वन इंटू कितना हो जाएगा, जीरो माइनस सिक्स, ठीक है, और प्लस टू मल्टीप्लाइड बाय कितना हो जाएगा, minus three minus zero, तो ये कितना आ रहा है, six माइनस सिक्स है ना, जीरो, इसमें प्लस माइनस प्लस है ना, ऐसे आ जाओ, तो कितना हो गया, two multiplied by zero minus five minus zero, इसको तो क्या लिखें, प्लस थ्री इंटू हम्म कितना आ जाएगा, वन प्लस फोर, ठीक है, ये आ जाएगा।
zero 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 हो गया
तो कितना हो जाएगा, माइनस टेन और प्लस फिफ्टीन, कितना आ गया, पाँच।
पाँच
A is this, find determinant A, तो बहुत सिंपल है, है ना, रो वन के through plus minus plus one into कितना हो जाएगा, minus nine
दो minus nine twelve plus twelve
plus twelve minus one into minus eighteen plus fifteen minus two into eight minus five,
minus eighteen plus fifteen five three
तो कितना हो गया, ये आ गया थ्री, ये आ गया प्लस थ्री और थ्री टू सिक्स है ना, कितना आ रहा है, zero. Find values of x if this is equal to this, तो लेफ्ट साइड वाला डिटर्मिनेंट बताओ कितना आएगा,
eighteen minus
minus eighteen है ना, और राइट साइड वाला
three x square Two x.
हम्म तो x का वैल्यू कितना आ रहा है, प्लस माइनस रूट थ्री आ जाएगा, है ना, plus minus root three, ठीक है।
हाँ, plus minus six
हाँ यहां पर कितना आ जाएगा, टेन माइनस ट्वेल्व,
minus two
ठीक है, टेन माइनस ट्वेल्व और is equal to
minus x
five x minus six x, तो कितना minus x equal to minus two, x कितना आ गया two, then x is equal to this, hmm
minus x x square minus thirty six
x square minus thirty six is equal to thirty six minus thirty six zero आ रहा है, है?
thirty six
तो x कितना आ गया प्लस माइनस सिक्स है, बी ऑप्शन आ रहा है।
plus minus six B
properties of determinants, चलो भी स्टार्ट करते हैं ना प्रॉपर्टीज ऑफ determinants. तो previous section we have learn how to expand determinant, ये सब पढ़ लिया अपन ने। प्रॉपर्टी पढ़ेंगे अब और सिंप्लीफाई करेंगे evaluation. Maximum number of zeros in a row column, this what is a true determinant of any order, however we shall restrict up to, ये ध्यान रखती थर्ड ऑर्डर तक पढ़ेंगे जो भी पढ़ना है ना। प्रॉपर्टी वन है ना, डिटर्मिनेंट का वैल्यू सेम रहता है अगर आप डिटर्मिनेंट को determinant का रोज और कॉलम्स को इंटरचेंज कर दो ना।
row
रोज और कॉलम को इंटरचेंज करने पर मैट्रिक्स का क्या होता है, ट्रांसपोज हो जाता है, है ना।
transpose
hmm it follows from a property that A is a square matrix and determinant is determinant of A transpose, ठीक है। एक्चुअली ऐसा हो रहा है, इन्होंने कोई एग्जांपल दिया तो फटाफट बता देता हूँ, कोई एग्जांपल नहीं दिया। हाँ यहां पर देख लो, जैसे मैट्रिक्स है इसका ट्रांसपोज लिया तो क्या आ जाएगा, A one one, A one two, A one three, two one, two two, two three, three one, three two, three three, ठीक है, ऐसा
A three one सही
खत्म। ये जो डिटर्मिनेंट है और ये जो डिटर्मिनेंट है सेम है, क्योंकि इसको ओपन करो फर्स्ट रो के थ्रू, इसको ओपन करो फर्स्ट कॉलम के थ्रू, एक ही बात है।
सेम है। रो रो कॉलम
इसी वजह से जो है डिटर्मिनेंट का वैल्यू सेम रहता है उसका ट्रांसपोज लेने पर। Verify the above property with example, तो कर लो, वेरीफाई कर लोगे ना, फर्स्ट रो के थ्रू ओपन कर देना, इसका ट्रांसपोज लिख लेना,
फर्स्ट कॉलम two minus
two minus three five, six zero four, one five minus seven, ठीक है, खत्म। दोनों का वैल्यू क्या आएगा सेम।
same
open कर लेना, ओपन करना आती है डिटर्मिनेंट अपने को।
If any two rows or columns are determinant interchange then sign of determinant changes. Determinant का साइन बदल जाता है। फॉर एग्जांपल जैसे ए वन वन है, ए वन टू है, ए वन थ्री है, ए टू वन है, ए टू टू है, ए टू थ्री है, A three one, A three two, A three three. अब इसने बोला एनी टू रोज, कोई दो रो या कोई दो कॉलम, अपन दो कॉलम दो रो इंटरचेंज कर देते हैं, फर्स्ट और सेकंड कर रहा हूं, A two two, A two one, A two two, A two three. Second row को ले आऊं मैं फर्स्ट रो में और फर्स्ट रो को ले गया हूं मैं second row में, A one three, A three one, A three two, A three three.
Second row
ठीक है ना ये, हाँ एक्सप्लेन करो, साइन डिफरेंट होगा, ये और ये का सम कितना है, जीरो। हम्म कैसे
determinant निकालना है या तो फिर
ना, बस डायरेक्ट एक स्टेप में बता दो कि इस वजह से ऐसा हो रहा है।
सब पहले A two one A two one की जगह वन वन था तो वन ले लिया।
इसको ओपन कर लो फर्स्ट रो के थ्रू, ठीक है, इसको ओपन कर लो सेकंड रो के थ्रू, हेंस प्रूव्ड।
तो डिटरमिनेंट तो निकालना ही पड़ेगा।
अरे नहीं नहीं निकालना पड़ा भाई डिटर्मिनेंट, अरे मैं तो बस इशारा कर रहा था कि कैसे अपन प्रूफ स्टार्ट करेंगे। अरे डिटर्मिनेंट का निकाला मैंने, हद है भाई।
तो आपने तो ओपन कर लो पहले।
अरे मैं मैं ये कह रहा हूं कि जैसे प्लस माइनस प्लस है यहाँ पर, है ना, यहाँ पर प्लस माइनस प्लस है, इसका पोजीशन बदल गया है। हाँ इसमें क्या करोगे?
ओपन कर देंगे आपने बोला सेकंड रो की
नहीं अरे ओपन करने का मतलब कोई भी नंबर को मल्टीप्लाई थोड़ा ना कर रहा हूं मैं, मैं तो तुम्हें बता रहा हूं, एक इशारा कर रहा हूं कि देखो इस वजह से फटाक से हो गया, क्योंकि ये इसमें प्लस माइनस प्लस यहां पर है और इसमें प्लस माइनस कहां पर होगा?
नीचे
नहीं, इसमें सेकंड रो के थ्रू ओपन करेंगे तो साइन स्कीम बनाओ ना, ये वाली जो साइन स्कीम मैंने तुम्हें बताई थी वो साइन स्कीम यहां पर बनाओ are to के अंदर, कैसे बनाएगी, कैसे बनेगी वो sign scheme?
Negative positive negative.
हाँ यहां पर नेगेटिव पॉजिटिव और नेगेटिव आ जाएगा, तो दिख गया ये वाला वैल्यू और ये वाला वैल्यू एक्चुअली कितना हो गया, नेगेटिव हो गया। ठीक है, ओपन कहां किया? <laughs> इसे कहते हैं मतलब काम न करके भी काम कर देना, ठीक है ना। <laughs> बस बता दिया कि भाई ये ये हिंट है, ठीक है, इस हिंट से समझ में आ ही रहा है, ठीक है, तो इस वजह से हो गया। ये सेकंड प्रॉपर्टी है। We can denote the interchange of rows by this, है ना, R one R two interchange, इस तरह से इंटरचेंज डिनोट करते हैं। वो अपन ने देख ही लिया, अपन ने मैट्रिक्स के अंदर देख लिया। अच्छा, अगर मैंने जैसे यहां पर क्या किया, R one interchange R two कर दिया, ठीक है, वैसे कभी इसकी नौबत नहीं आती इंटरचेंज करने की, और उसके बाद मैंने ये कर दिया R three interchange R two, मैंने क्या किया, दो हरकतें करी हैं, तो क्या होगा डिटर्मिनेंट का सेम रहेगा, क्योंकि दो हरकतें करने पर क्या होगा, माइनस और फिर माइनस, तो दो माइनस आ गया ना, माइनस इंटू माइनस क्या हो जाएगा, plus.
Minus plus
Verify property two four, चलो करते हैं वेरीफाई, है ना। Two minus three five six zero four one five minus seven, ठीक है, ये डिटर्मिनेंट है, ये डिटर्मिनेंट है, निकालो वैल्यू इसका, इसका वैल्यू निकालो पहले।
six twenty one
Twenty one minus twenty five है ना, minus four है ना, और minus zero plus four into ten plus three है ना, थर्टीन आ जाएगा, तो कितना आ गया माइनस ट्वेंटी फोर और fifty fifty two आ रहा है, तो फिफ्टी टू और माइनस ट्वेंटी फोर है ना, ट्वेंटी एट आ जाएगा, ठीक है।
minus four twenty eight
और ये वाला वैल्यू इसको ओपन किया फर्स्ट रो के थ्रू, प्लस माइनस प्लस, तो आ रहा है two into minus twenty
minus twenty minus plus three
plus three into seven six forty two minus forty two minus forty six, ठीक है, और plus five into six five thirty, ठीक है, आ रहा है।
minus forty two
तो कितना हो गया माइनस फोर्टी और three into forty six one thirty eight है, माइनस वन थर्टी एट और प्लस वन फिफ्टी, तो वैल्यू आ गया बारह है ना, माइनस कितना आ गया प्लस बारह है ना, माइनस ट्वेंटी एट, तो ये ट्वेंटी एट आ रहा है और ये कितना आ रहा है माइनस ट्वेंटी एट है ना, नेगेटिव हो गया। प्रॉपर्टी थ्री है, third property, if any two rows or columns of a determinant are identical, all corresponding elements are same, then value of determinant is zero. हाँ, अब डिटर्मिनेंट ओपन नहीं करना है, बस बताना है कि हाँ देखो ऐसे होकर के हो जाएगा, ठीक है। हाँ, मान लो कोई डिटर्मिनेंट है A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three, ये डिटर्मिनेंट है। इसमें सी टू और सी थ्री आइडेंटिकल है, ठीक है, सी टू और सी थ्री आइडेंटिकल है।
C two
प्रूफ करो कैसे आएगा zero.
C two minus C three करेंगे जीरो जीरो हो जाएंगे एलिमेंट सारे,
अरे बावले, अभी तक वो प्रॉपर्टी पड़ी है क्या अभी जो जिसकी बात कर रहे हो तुम?
तो सारे जीरो जीरो आ जाएंगे, तो कैसे डिटरमिनेंट
वो सही बात है, लेकिन वो प्रॉपर्टी पढ़ी नहीं, उसको बिना पढ़े बताना है ना अपने को। तुम तो बहुत आगे की बात कर रहे हो।
Two
C two C three identical है, ये डिटर्मिनेंट जीरो है और खोलना नहीं है, ठीक है ना, बस इशारे से बता दो कि देखो सर ये ये रीजन है।
इंटरचेंज कर देंगे तो नहीं
अरे भाई यहां इससे ओपन कर लो, मान लो सी टू और सी थ्री आइडेंटिकल है तो आप क्या करो प्लस माइनस प्लस कर लो, तो अगर ये दोनों आइडेंटिकल हैं तो this into this minus this into this कितना हो जाएगा, जीरो।
जीरो।
ये छोटू डिटर्मिनेंट सारे कितने आ जाएंगे, जीरो आ जाएंगे।
ओपन कीजिए।
मैं वही तो कह रहा था तुम्हें, ओपन करते हुए भी नहीं ओपन किया, ठीक है ना। डिटर्मिनेंट को जैसे कोई भी दो रो आइडेंटिकल है तो उन दो रो के अलावा जो कोई रो या कॉलम बचा उस रो के थ्रू आप ओपन कर दें तो आपको दिख जाएगा कि हाँ जीरो आएगा। क्यों? क्योंकि दोनों आइडेंटिकल है, ये और ये आइडेंटिकल है, तो this into this minus this into this क्या आएगा, same. This into this minus this into this क्या आएगा, same. This into this minus this into this क्या आएगा, सेम। इसी वजह से सारे कोफैक्टर्स जो हैं, जो अपन डिटर्मिनेंट ओपन करते टाइम लगाते हैं, वो सारे कोफैक्टर्स का वैल्यू कितना आ गया, जीरो।
Zero.
तो अगर सारे कोफैक्टर्स और माइनस जो है वो कोफैक्टर्स बाद में पड़ेंगे अपन माइनस भी, पर वो छोटे डिटर्मिनेंट जो है वो सारे Zero हो गए, तो डिटर्मिनेंट का वैल्यू क्या आ जाएगा, जीरो।
Zero.
इस वजह से इवेल्युएट। हाँ बताओ, हाँ कैसे ओपन करेंगे बताओ, कौन से दो रो आइडेंटिकल लग रहे हैं तुम्हें?
R one R three.
R one R three, बिल्कुल सही, R one R three identical है, तो क्या करेंगे,
R two भी are to से बोलेंगे।
Are to से खोल लेंगे, ठीक है। चलो are to से खोल लिया तो कितना हो जाएगा भाई, टू इंटू जो छोटू डिटर्मिनेंट आएगा ना, two into three two into three zero,
Zero.
इसके लिए three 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 zero, इसके लिए three two three two zero, zero आ जाएगा।
Zero.
Property four, each element of a row or column of determinant is multiplied by constant k, then its value get multiplied by k। हाँ जैसे मान लो कोई डिटर्मिनेंट है, मान लेते हैं डिटर्मिनेंट ए का नाम है A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three, है ना, ये डिटर्मिनेंट ए है। और कोई और डिटर्मिनेंट है उसका नाम है बी, और उसमें क्या किया अपन ने, किसी एक रो को मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। हम्म जैसे मान लो K A one one, K A two one, K A three one, A one two, A two two, A three two, A one three, A two three, A three three, ठीक है ना ये। हाँ क्या होगा, कैसे प्रूव करोगे?
किसी मैट्रिक्स का डिटरमिनेंट निकालते समय किसी भी रो वन या कॉलम वन से के कॉमन ले सकते हैं। अगर सब
अरे वो तो वो तो रिजल्ट है, प्रूफ कैसे करोगे उसको?
वो के कॉमन ले लो उसमें कॉलम वन
<laughs> अरे ओपन कर दो डिटर्मिनेंट को थ्रू कॉलम वन, ठीक है, हाँ इसको ओपन कर दो, अभी ओपन नहीं किया है, ठीक है ना, वैल्यूएट नहीं किया है, ठीक है ना, तो इसको ओपन किया ना, तो जैसे ही ओपन किया तो फील आ रही है कि हाँ सही बात है कि ए वन वन इंटू जो छोटू डिटर्मिनेंट था वो पूरी चीज किससे मल्टीप्लाइड है, के से, तो सब में से के कॉमन आ जाएगा एक्चुअली।
फिर के कॉमन
जब ओपन करेंगे तो दिख रहा है कि वो जो आउटपुट आता है डिटर्मिनेंट का, ये चीज वो पूरी चीज क्या हो गई है, के से मल्टीप्लाइड हो गई है, ठीक है, क्योंकि k into this minus k into this plus k into this, तो क्या के इंटू डिटर्मिनेंट लिखा हुआ है, तो ये बराबर हो जाएगा के इंटू ए के, ठीक है ना, b is equal to k आता है, हेंस प्रूव्ड।
डिटरमिनेंट ऑफ
तो एक्चुअली में प्रूफ का तरीका क्या है कि जैसे मान लो कोई भी रो को आपने के से मल्टीप्लाई किया है, ठीक है, तो बेसिकली क्या है, के जो है उसमें से कॉमन ले सकते हो, ये पहली चीज,
और उसी रो को सिर्फ
और उसी रो या कॉलम के थ्रू एक्सपेंड कर दोगे तो फटाक से दिख जाएगा। By this property we can take out any common factor from any one row or any column of a given determinant. Corresponding elements of any two rows or column are proportional, same ratio, then its value is zero, है ना, ये इंपॉर्टेंट है, है ना, प्रोपोर्शनल तो जीरो आ जाएगा। जैसे ये और ये प्रोपोर्शनल है, है ना, ये और ये प्रोपोर्शनल है, तो अपन क्या कर सकते हैं, इसमें से k common ले लिया, k common लेके आर वन और आर थ्री आइडेंटिकल हो गए, दो आइडेंटिकल, तो इसका मतलब डिटर्मिनेंट जीरो।
जीरो
इवेल्युएट, इसमें देखना होता है बेसिकली डिटर्मिनेंट में अगर बड़ी बड़ी एंट्रीज हो तो देखना होता है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि कोई कोई एक रो या कॉलम की एंट्रीज किसी और किसी रो या कॉलम की एंट्रीज के आ, कुछ टाइम्स हो, मल्टीप्लाइड हो। तो लग रहा है ऐसा कि हाँ ये दोनों कुछ लग रहा है एक दूसरे, जैसे ये इसका छह गुना है, ये छह गुना है, देखो सत्रह का ये छह गुना है क्या, है क्या, कर लिए क्या, हाँ <laughs> सही है ना, तो ये सेवनटीन जो छह गुना है, तो अपन ने क्या किया यहाँ से छह कॉमन ले लिया, कैसे लिखा इसको, ऐसे लिखा, ठीक है, खत्म। R one R three identical implies determinant zero. Property five, if some or all elements of row or column are expressed as sum of two terms, then the determinant can be expressed sum of two determinant or more, है ना, ज्यादा का भी कर सकते हैं। तो इसी के अंदर ही बताया था, इसमें दे रखा होगा, हाँ, जैसे फिलहाल यहाँ पर जो are to है उसमें जो एलिमेंट है वो दो एल्जेब्रिक क्वांटिटीज का सम दे रखे हैं, दिख रहा है, ये दो का सम, ये दो का सम, ये दो का सम, ठीक है। तो अपन क्या कर सकते हैं, अपन जिसका प्रूफ नहीं दिया अपन ने ना, चलो पहले अपन इस प्रॉपर्टी को देख लेते हैं। जैसे for example A plus X B plus Y, C plus Z, ठीक है ऐसा, और A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three, ठीक है। ये अब ये जो वैल्यू है ना डिटर्मिनेंट जो है, इसको अपन दो डिटर्मिनेंट का सम करके लिख सकते हैं, ठीक है। एक बार तो अपन ने क्या लिखा ए बी सी, और बाकी यहां पर रहेगा A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three, और यहां पर आएगा X Y Z, A two one, A two two, A two three, A three one, three two, A three three, ठीक है, ऐसा होगा। ये प्रॉपर्टी का मतलब क्या है, ये है, एक्सप्लेन करो। हम्म तो भी बताओ कैसे एक्सप्लेन करो इसको, कैसे आएगा ये
अगर फर्स्ट वाले को रो वन की तो रो वन से मतलब एक्सपेंड करते हैं,
एक्सपेंड? हाँ खत्म, बस हो गया, बस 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 बस, एक्सपेंड करना नहीं है, बस बताना है कि हाँ एक्सपेंड करेंगे, ठीक है। एक्सपेंड करना थोड़े ना है, बस फील आ जाएगी यहीं से कि अपन ने इसके थ्रू एक्सपेंड किया तो होगा क्या, ए प्लस एक्स इंटू आएगा छोटू डिटर्मिनेंट, फिर उसको क्या लिख लेंगे, ए इंटू छोटू determinant plus x into छोटू डिटर्मिनेंट, जो कि यहां पर दिख रहा है
ए इंटू
कि हाँ यहां पर भी वही आ रहा है कि ए इंटू छोटू डिटर्मिनेंट और प्लस एक्स इंटू छोटू डिटर्मिनेंट, ठीक है। बात आई समझ में? हाँ, एक्सपेंड करना है पर एक्सपेंड नहीं करना है, ठीक है। और इस बात को फिर जनरल वर्जन इस बात का क्या हो जाएगा भाई, इस बात का जनरल वर्जन ये हो जाएगा कि a plus x plus मान लो एल दे रखा है, प्लस एम दे रखा है, प्लस एन दे रखा है, ठीक है। तो यहां पर कितना हो जाएगा, यहां पर आ जाएगा L M N और बाकी entries A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three, ठीक है, ऐसा हो जाएगा।
L M N
और कैसे प्रूव करेंगे ये, आर वन के थ्रू एक्सपेंड किया और बस फील आ गया कि हाँ हो गया प्रूफ।
हो गया।
आगे बढ़ते हैं। हाँ भाई बताओ क्या करेंगे इसमें,
are to are to से एक्सपेंड कर लेंगे।
क्या Are to से एक्सपेंड नहीं करेंगे, पहले से दो डिटर्मिनेंट का सम लिखेंगे। हम्म बोलो, अभी तो पढ़ा था प्रॉपर्टी।
हाँ
हम्म
X Y Z zero
अगला determinant
A B C two X two Y two Z ये भी जीरो हो गया, जीरो जीरो zero,
कितना हो जाएगा, जीरो। और ये प्रोपोर्शनल है, टू कॉमन लेके बोल दो चाहे, या प्रोपोर्शनल की वजह से बोल दो।
two common लेके।
Property six, if to each element of any row or column of a determinant the equimultiples of corresponding elements are added, then value of determinant remains same, that is the determinant remains same if we apply the operation this. Actually इसमें उन्होंने complete नहीं दिया है ना, इसका complete version जो है वो ये है। मैं example दे रहा हूं, R one is R one plus lambda R two plus mu R three, है ना, आप ये अप्लाई कर सकते हैं, एनसीईआरटी में केवल ये दे रखा है। एक्चुअली एक्चुअल ऑपरेशन ये होता है ना, इसका प्रूफ देखते हैं अपन। तो जैसे मान लो डिटर्मिनेंट है A one one, A one two, A one three, A two one, two two, two three, three one, three two, three three, मान लो ये डिटर्मिनेंट है, ठीक है। तो इस डिटर्मिनेंट का वैल्यू इक्वल होगा A one one plus lambda A two one plus mu A three one, A two one A three one, A one two plus lambda A two two plus mu A three two, A two two A three two, A one three plus lambda A two three plus mu A three three, A two three A three three, ठीक है, ठीक है ना, प्रूव करो। समझना है, ये वाला डिटर्मिनेंट और ये वाला डिटर्मिनेंट इक्वल है ना, ये प्रूव करना है, है ना। उस ऑपरेशन का मतलब क्या हुआ कि आप रो वन में रो वन की एंट्री तो रखें, लेमडा टाइम्स are to और म्यू टाइम्स are three भी रख दें, ठीक है।
प्रॉपर्टी नंबर फाइव से पहले तो इनको अलग
अरे काय का प्रॉपर्टी फाइव है, कौन सा प्रॉपर्टी फाइव था?
तो रो वन
अरे ऐसे याद मत करो, एनसीईआरटी में आंसर पेपर में ये लिख करके मत ना, ये क्या कहते हैं, ये यूजिंग प्रॉपर्टी फाइव है ना, ये लिख देना कि हाँ हम्म कौन सा प्रॉपर्टी अप्लाई करो मुझे बता दो ना, स्टेटमेंट बता दो, ये मत बताओ कि प्रॉपर्टी फाइव ऑफ एनसीईआरटी।
तो पहले सबको एक्सपेंड कर लेंगे।
रो वन हो, अलग अलग डिटर्मिनेंट।
तीन डिटर्मिनेंट का सम लिख लेंगे। हाँ ऐसे बोलो ना, देखो तुम्हारी बातों में बातों में कितना फर्क होता है, है? इस डिटर्मिनेंट को तीन डिटर्मिनेंट का सम लिख लिया by help of R one, ठीक है।
हाँ,
हाँ तो ठीक है, सही है। कितना हो जाएगा, एक तो यही आ जाएगा A one one, A one two, A one three है ना, और A two one, A two two, A two three, A three one, three two, three three, ठीक है, एक ही आएगा। प्लस अगला वाला
lambda
lambda A to one, और समझ में आ ही रहा है लेमडा ए टू टू है ना ऐसे, और plus mu A three two mu, ऐसे समझ में आ ही रहा है, ठीक है।
लैम्डा कॉमन निकाल के
तो इस केस में क्या हो गया, हाँ लेमडा कॉमन निकाल के या इन दोनों आर वन are to की एंट्रीज प्रोपोर्शनल है, इसमें आर वन are three की एंट्रीज प्रोपोर्शनल है, तो ये डिटर्मिनेंट और ये डिटर्मिनेंट क्या हो गई जीरो, तो ये और ये बराबर है ना, हेंस प्रूव्ड।
लैम्डा कॉमन निकाल के जीरो हो जाएगा।
रिमार्क है ना, if delta one is determinant obtained by applying this to the determinant then delta one is k delta, है ना। ये अप्लाई नहीं कर सकते अपन, है ना, ये कोई ऑपरेशन नहीं हुआ, क्योंकि एक्चुअली इस ऑपरेशन से क्या होगा, आपने रो वन की एंट्रीज को क्या किया, रिप्लेस कर दिया के टाइम्स रो वन, तो एक्चुअली डिटर्मिनेंट का वैल्यू भी कितना हो जाएगा के टाइम्स, ठीक है। तो अगर अगर आप ये ऑपरेशन लगा रहे हैं तो ध्यान रखना डेल्टा वन जो नया डिटर्मिनेंट बना वो एक्चुअली क्या है के टाइम्स डेल्टा है, ठीक है। वो अपन ने पढ़ा था स्टार्टिंग में कि अपन के से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो डिटर्मिनेंट का वैल्यू कितने गुना हो जाता है के टाइम्स।
ठीक,
और मैट्रिक्स की फॉर्म में देखें तो टू की पावर के की पावर के की पावर एन।
के के to N
हाँ, if more than one operation is done in one step, one should take care to see that a row that is affected in one operation should not be used in another operation. ठीक है, आप तो एक बार में ज्यादा ऑपरेशन करना ही मत ना, सबसे prevention is better than cure, ठीक है। एक बार में एक ही ऑपरेशन लगाएं तो सही रहता है, पर जो जो फंडा ये है कि अगर आप एक ऑपरेशन के अंदर एक रो को अफेक्ट कर रहे हैं, ठीक है, तो अगले ऑपरेशन में उस उस रो को अफेक्ट ना करें, ठीक है, should not be another operation. Column के अंदर भी वही बात वैलिड है। Prove that this determinant is a cube.
sample
हाँ चलो करो, प्रूव करो इसको।
example example homework.
तो ऐसा करते हैं, अब आज का सेशन यहीं पर समाप्त करते हैं और अगली टर्न पे मिलेंगे अपन अपन कुछ सॉल्ड एग्जांपल देखेंगे, फिर अपन फिर उसके बाद एक्सरसाइज शीट जो है वो क्लास में डिस्कस कर लेंगे, ठीक है, बाय।